Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में internship की सीरीज़ में हमारी नई वीडियो है, एटीन्थ नंबर की वीडियो है। बहुत अच्छी internships मैं आप सभी को बताने वाला हूँ जो कि 21, 22 और 23 बैच के लिए होने वाली है। बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये internship टॉप एमएनसीज की तरफ से, जैसे कि hacker rank, ऊबर और इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे ये जो internship है, ये सबसे पहली internship हम hacker rank की तरफ से देख रहे हैं, जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर की internship है। ये एक समर internship होने वाली है सिक्स मंथ की। दोस्तों, ये internship बहुत अच्छी रहती है hacker rank की तरफ से। आप यहाँ पे जाके काफ़ी चीज़ें देख सकते हैं इन internships के बारे में कि यहाँ पे internship में पूरा कैसे वर्क होता है। यहाँ पे आप पूरा internship देख सकते हैं internship के बारे में। अब दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये सिक्स मंथ की फुल टाइम internship है जो कि जुलाई से दिसंबर रहेगी। इसी के साथ साथ अभी सिचुएशन के दौरान ये हो सकता है कि यहाँ पे ये जो internship रिमोट हो जाए। अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि किस टाइप से ये hacker rank के बारे में, hacker rank के बारे में हम सभी को पता है कि hacker rank एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जो काफ़ी बड़े-बड़े कॉन्टेस्ट करवाता है, कोडिंग चैलेंजेस करवाता है। तो यहाँ पे आपको उनकी टीम के साथ मिलके पूरा उसी में वर्क करना है। इसी के साथ साथ यहाँ पे कोई ऐसा बैच का क्राइटेरिया उन्होंने नहीं बता रखा है कि यहाँ पे कोई ऐसा बैच का क्राइटेरिया है, पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप अगर अगर टेक्निकल स्किल्स और इन सब में आगे वर्क करना चाहते हैं तो आप इस internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 21, 22, 23 सारी बैच Eligible है। Life as an internet hacker rank में आप जाके पूरा कर पढ़ सकते हैं कि किस टाइप से इंजीनियरिंग टीम के साथ आपको वर्क करना पड़ेगा। अब अप्लाई के लिए आपको first name, last name, email, phone, location, city, resume, आपको अपना रेज्यूमे, फिर डिग्री, इसी के बाद discipline, start date, end date, six month internship के लिए आप अवेलेबल हैं, LinkedIn profile, website, work experience और आपका ओपन सोर्स और आपको सबमिट करना है एप्लीकेशन। बहुत अच्छी internship है, आप ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिए। Second internship blockchain developer intern है, Wow Labzs की तरफ से है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये internship में आप तभी अप्लाई कीजिएगा जब आपको ब्लॉकचेन में आगे वर्क करना हो, आपको ब्लॉकचेन का नॉलेज हो, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि आपको अपने रेज्यूम्स, रेज्यूमे में ये बताना पड़ेगा कि आपने कौन सा ब्लॉकचेन का प्रोजेक्ट बनाया है, कौन से कोर्सेज कर रखे हैं आपने टेक डेवलपमेंट में, आपकी प्रोफाइल क्या है hacker rank code chef पे, लिस्ट ऑफ कोर्सेज जो आपने ब्लॉकचेन डेवलपमेंट में करे हो। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ये रहेगी आपकी कि आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज पे वर्क करना पड़ेगा मैनेजर्स और टीम मेंबर्स के साथ, उस पर आपको पूरा इन्वॉल्व रहना पड़ेगा ग्लोबल ब्लॉकचेन कम्युनिटी पे। रिक्वायर्ड स्किल्स उन्होंने यही मांगा है कि यहाँ पे सॉलिडिटी, सबस्ट्रेट रिलेटेड टूल जैसे कि ट्रफल, गेट, ये सब ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज पे आपको पूरा वर्क आना चाहिए। अगर आपको नॉलेज है कॉमन एल्गोरिथम डेटा स्ट्रक्चर्स का, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें इस internship में सीखने को मिलेगी। अप्लाई पे जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे बोल रखा है कि ignore even if you do not qualify any of our criteria but believe you do be able to excel at our test and interview, ignore all the criteria and just apply. मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको, यहाँ पे ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं। आप इसमें अप्लाई जरूर कीजिए, सिलेक्शन होना या नहीं होना बात की बात है, लेकिन पहले आप इनके टेस्ट और इंटरव्यू देंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका किस टाइप से लेवल है। अप्लाई टू दिस जॉब पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। Third internship Uber star internship है, 2021 बैच के लिए ऑफिशियल internship है, कर्नाटका बेंगलोर लोकेशन है, पर सिचुएशन के दौरान ये रिमोट हो सकती है। As a software engineer intern आपको यहाँ पे जितने भी राइडर्स, ड्राइवर, ईटर, रेस्टोरेंट और बिजनेस ओनर्स रहते हैं उनका आपको कस्टमर एक्सपीरियंस देना होगा। इसी के साथ साथ यहाँ पे आप उस पर पूरा वर्क करेंगे। क्वालिफिकेशन और डिजायर्ड स्किल्स की बात करूँ तो आप अगर अभी बैचलर्स मास्टर्स डिग्री कर रहे हैं और एक ही सेमेस्टर आपका रिमेनिंग है, मतलब आप सेवन्थ एट्थ सेम में हैं, जैसे कि आप अभी फोर्थ ईयर में हैं और आपका एक ही सेम रिमेनिंग है, मतलब एट्थ सेम आपका चल रहा है, तो आपको बताना चाहता हूँ आप इस internship में अप्लाई कर सकते हैं। फाइनल ईयर स्टूडेंट्स यहाँ eligible हैं। आपको अगर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग एक्सपीरियंस है प्रीवियस internship तो आप इसमें बहुत अच्छी बात है। प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, Go, Python, Ruby, Java, C, C plus plus, इन सबसे अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ आपने अगर टीम के साथ कभी काम कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। अब मैं आपको दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि एप्लीकेशन के कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन हैं, आप उनको भी पढ़ सकते हैं, पर ये इस internship से रिलेटेड नहीं है। Direct apply for this job पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। इस टाइप से हमारी आज की वीडियो थी जिसमें मैंने आपको तीन बहुत ही अच्छी internships के बारे में बताया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Daily job update, freshers video, internships के लिए आपको किस टॉपिक पे internship चाहिए ये आप मुझे बताइए, इसी के साथ साथ मैं उन टॉपिक पे internships बनाऊंगा। Thanks for watching the video.